Hello dear learners, welcome to my channel Study from Home with Rachna Ma'am. Our today's topic is comparing decimals. यानी कि आज के टॉपिक में हम अपना पढ़ेंगे कि डेसिमल को हम कैसे कंपेयर करते हैं, ठीक है। अगर डेसिमल हमारा लाइक डेसिमल है तो भी, या हमारा लाइक नहीं है अनलाइक decimals है तो भी हम उन्हें कैसे कंपैरिजन करेंगे, हम आज की वीडियो में ये देखेंगे। लास्ट टॉपिक में मैंने आपको पढ़ाया था कि कैसे हम लाइक अनलाइक डेसिमल को लाइक decimals में कैसे चेंज करते हैं, ये मैंने आपको बताया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप उसे देख लीजिए, ठीक है। ये decimals हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक चल रहा है। तो इसमें हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है हमारा comparing decimal. मैं अपना वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे कहना चाहती हूँ, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो इसे सब्सक्राइब कर दिए और सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब करने के बगल में ही एक बेल आइकन आएगा, उसे प्रेस करना ना भूलिए, ठीक है। और आपने अभी तक अगर मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो उसे लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ ज्यादा से ज्यादा इसे SHARE कीजिए ताकि वो भी हम लोगों के साथ जुड़ सके, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए comparing decimal में क्वेश्चन नंबर वन हमारे पास क्या लिखा हुआ है, compare the following decimals and put greater than, less than और इक्वल टू साइन। आपको यहाँ पर डेसिमल को कंपेयर करना है, फिर उसके बाद आपको ये साइन पुट करने हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम देखते हैं हमारे पास क्या लिखा हुआ है, 2.31 एंड 2.39। ये हमारे पास दो decimals नंबर हैं। तो जब भी हम कंपैरिजन करते हैं तो आप हमेशा याद रखिए कि डेसिमल के पहले मैंने आपको बताया था कि डेसिमल के पहले जो हमारा नंबर होता है ना, डेसिमल के लेफ्ट साइड में जो भी नंबर होता है वो हमारा होल नंबर होता है। ये हमारा क्या है, होल नंबर। यहाँ पर देखिए ये भी हमारा क्या है, होल नंबर। और डेसिमल के बाद जो हमारे नंबर होते हैं वो decimals नंबर होते हैं, ठीक है, या डेसिमल पार्ट होते हैं वो। तो यहाँ पर हमें क्या शो करना है कि कौन सा नंबर बड़ा है। तो सबसे पहले हम हमेशा जब भी कंपैरिजन करेंगे तो पहले हम होल नंबर्स को देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले आप यहाँ देखिए थ्री, थ्री क्या यहाँ होल नंबर है? नहीं, क्यों? क्योंकि ये पॉइंट थ्री है, ठीक है। तो ये यहाँ पर डेसिमल में है ना, तो ये होल नंबर में नहीं है, ठीक है। तो होल नंबर हमारे यानी कि राइट लेफ्ट साइड से हम स्टार्ट करेंगे। हमेशा हम जब भी कंपैरिजन करेंगे तो लेफ्ट साइड से स्टार्ट करेंगे होल नंबर से। तो यहाँ पर देखिए क्या है, टू, और यहाँ भी क्या है, टू। तो दोनों ही यहाँ दोनों ही होल नंबर हमने क्या देख लिए कि इक्वल हैं। तो जब इक्वल है तो उसके बाद हम नेक्स्ट नंबर पर जाएंगे, ठीक है। यहाँ टू और टू तो इक्वल है, फिर डेसिमल है, फिर डेसिमल यहाँ भी ये भी इक्वल है। फिर डेसिमल के बाद जो हमारा पहला नंबर है यानी टेंथ प्लेस का, और यहाँ भी टेंथ प्लेस का, इसे हम लोग अब कंपैरिजन करेंगे, ठीक है। तो यहाँ देखिए यहाँ भी थ्री है और यहाँ भी थ्री है, है ना, तो यानी अभी भी ये इक्वल है। फिर ठीक है, जब ये इक्वल है, टू इक्वल है, टेंथ का प्लेस इक्वल है, तो अब हम हंड्रेड का प्लेस देखेंगे। तो हमारा हंड्रेड के प्लेस पर यहाँ है वन और यहाँ हंड्रेड के प्लेस पर है नाइन। तो अब आप बताइए टू पॉइंट थ्री वन बड़ा है या टू पॉइंट थ्री नाइन बड़ा है, कौन सा बड़ा होगा?
तो चलिए हम लोग सॉल्यूशन करते हैं। आप समझ गए होंगे कौन सा बड़ा होगा, क्योंकि यहाँ पर है 2.31 और यहाँ पर है 2.39। ये हमारा होल नंबर 2, ये हमारा होल नंबर 2 सेम था। फिर हमने डेसिमल देखा, डेसिमल यहाँ भी है। फिर यहाँ पर देखिए 3 आ गया, टेंथ के प्लेस पर 3 है, यहाँ भी टेंथ के प्लेस पर 3 है, यानी दोनों सेम हुए। फिर यहाँ देखेंगे हंड्रेड के प्लेस पर, हंड्रेड के प्लेस पर 1 है और यहाँ हंड्रेड के प्लेस पर 9 है, तो कौन सा नंबर ग्रेटर हो गया? 2.39। तो ये नंबर हमारा क्या हो गया? ग्रेटर हो गया। ठीक है, तो हम यहाँ पर ये साइन पुट कर देंगे। आपको समझ में आ गया होगा, हम हमेशा लेफ्ट साइड से स्टार्ट करते हैं और कंपैरिजन करना शुरू करते हैं। एक और क्वेश्चन मैं आपको जैसे बताती हूँ, जैसे लिखा हुआ है 11.04 एंड 12.57। मान लीजिए ये दो डेसिमल नंबर हैं और इनका आपको क्या करना है, कंपैरिजन करना है। तो जैसा कि मैंने अभी आपको बताया ही है कि सबसे पहले आप होल नंबर्स को कंपैरिजन करेंगे, यानी राइट साइड में। ठीक है, तो राइट साइड में डेसिमल के राइट साइड में, सॉरी लेफ्ट साइड में, ठीक है, डेसिमल के लेफ्ट साइड में देखिए यहाँ कितना लिखा हुआ है 11, और डेसिमल के यहाँ पर लेफ्ट साइड में देखिए 12 लिखा है। तो हम लोग को तो आगे बढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ी, यहीं पर हमने देख लिया ये है हमारा 11 और ये है हमारा 12, तो कौन सा नंबर हमारा ग्रेटर हो गया, तो हमारा 12.57 क्या हो गया, ग्रेटर हो गया। तो हमने यहाँ पर ये साइन लगा दिया। स्टार्टिंग में ही जब हमने देख लिया कि ये नंबर बड़ा है तो हमें आगे कंपेरिजन करने की जरूरत ही नहीं पड़ी। ठीक है, इसलिए हम हमेशा लेफ्ट साइड से स्टार्ट करते हैं। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर देखिए हमारा नेक्स्ट नंबर है 72.4 एंड 72.49। हमें यहाँ पर कंपैरिजन करना है 72.4 को और 72.49 की कौन सा बड़ा है। ठीक है, अभी यहाँ देखिए ये लाइक डेसिमल है कि अनलाइक डेसिमल है, तो हमने यहाँ पे देखा डेसिमल के बाद यहाँ पर सिर्फ एक नंबर है और यहाँ डेसिमल के बाद दो नंबर है, यानी कि लाइक नहीं हुए, ये अनलाइक हुए। और अनलाइक को लाइक में चेंज करना आपको आता है, तो हम लोग सबसे पहले क्या कर लेते हैं, इसको लाइक में चेंज कर लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा 72.4 है, तो इसके बगल में हमने क्या कर लिया, एक और ऐड कर लिया जीरो। और आपको पता है जीरो ऐड कर, जीरो यहाँ पर लिखने से कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा नंबर में। ठीक है, तो यहाँ हमने देखो, यहाँ हमने लाइक लाइक decimals इसको बना लिया है। अब कंपैरिजन करते हैं, तो यहाँ पर देखिए क्या है, पहले हम लेफ्ट साइड से स्टार्ट करते हैं। यहाँ हमारा है 72 और यहाँ भी हमारा क्या है 72, तो दोनों सेम है। चलिए ठीक है, अब यहाँ पर डेसिमल के बाद देखते हैं, हमारा आया पहला टेंथ के प्लेस पर आया 4, यहाँ भी टेंथ के प्लेस पर, ये जो हमारा डेसिमल के बाद पहला प्लेस होता है वो टेंथ का प्लेस होता है। यहाँ भी हमारे पास क्या आया 4 आया, ये भी यहाँ पर क्या हो गए सेम हो गए। अब हंड्रेड का प्लेस देखते हैं, ये हमारा है हंड्रेड का प्लेस, हंड्रेड के प्लेस पर यहाँ पर 0 है और हंड्रेड के प्लेस पर यहाँ पर 9 है। तो अब बताइए यहाँ पर कौन सा नंबर ग्रेटर हो जाएगा, 72.49 हमारा क्या हो जाएगा, ग्रेटर हो जाएगा।
बच्चों, जैसा कि मैं खुद जानती हूँ कि बहुत से बच्चे कंफ्यूज होते हैं, इसलिए क्योंकि 72.4 है और ये 72.49 है तो समझ नहीं पाते इसको कैसे कंपैरिजन करें, ठीक है? तो यहाँ पर आप हमेशा याद रखिएगा, पहले अगर ये अनलाइक decimals हैं तो इसे हमें लाइक डेसिमल में चेंज करना है, ठीक है? तो सबसे पहले हमने यहाँ क्या कर लिया, लाइक डेसिमल में चेंज कर लिया और उसके बाद कंपेरिजन करना बहुत ही ईजी हो गया। एक और मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ ताकि आपको और क्लियर हो जाए। यहाँ पर देखिए हमारा नेक्स्ट है 11.62 एंड 11.620। तो इसे हमें कंपैरिजन करना है, तो यहाँ पर चलिए कंपैरिजन करते हैं 11.62 एंड 11.620। मैंने आपको बच्चों बताया है कि हम डेसिमल को कैसे रीड करते हैं या फिर कैसे राइट करते हैं, तो आप कभी भी ये नहीं बोलेंगे 11.62, ठीक है ना? आप हमेशा इसे ऐसे रीड करेंगे 11.62 और इसे आप कैसे पढ़ेंगे 11.620, ठीक है। कई बच्चे क्या करते हैं कि यहाँ लिखा है 11.62, 11.620, तो ये वाला बड़ा हो गया। तो ऐसे कंपैरिजन आपको नहीं करना है। सबसे पहले मैंने आपको बताया अगर ये अनलाइक डेसिमल है तो इसे हमें लाइक डेसिमल में चेंज करना होगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर डेसिमल के बाद सिर्फ टू डिजिट है और यहाँ डेसिमल के बाद थ्री डिजिट है, तो ये अनलाइक डेसिमल हुआ। तो हमें लाइक डेसिमल बनाने के लिए यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, एक जीरो और लगाना पड़ेगा। और आपको पता है यहाँ एक जीरो या दो जीरो या तीन जीरो हम लोग अपने आप लगा सकते हैं, इससे इसकी वैल्यू पर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो अब आप बताइए, ये है 11.620, ये भी है 11.620, तो दोनों ही हमारे क्या हो गए, इक्वल हो गए। तो यहाँ हमारे क्या साइन आ जाएगा, इक्वल साइन आ जाएगा। कई बच्चे देखते ही आंसर बता देते हैं कि 11.62 है, 11.620 है, तो यहाँ थ्री डिजिट है तो ये बड़ा होगा। ऐसा नहीं करना है आपको, पहले आपको अनलाइक डेसिमल को लाइक डेसिमल में चेंज करना है, फिर आपको कंपैरिजन करना है। ये आपके लिए फिर बहुत ही इजी हो जाएगा और कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा। एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। ओके learners, अब यहाँ पर देखिए हमारा है 0.17 एंड 0.050, ठीक है। तो यहाँ पर इसे हमें क्या करना है, कंपैरिजन करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लिख लेते हैं 0.7017 एंड 0.050। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया ये अनलाइक डेसिमल है, तो सबसे पहले हमें इसे लाइक डेसिमल में चेंज करना होगा। यहाँ पर वन टू थ्री, थ्री डिजिट है डेसिमल के बाद, यहाँ पे डेसिमल के बाद सिर्फ टू डिजिट है, इसलिए हमने एक और जीरो लगा दिया और इसे लाइक डेसिमल में चेंज कर दिया। अब आप चलिए कंपैरिजन करिए, यहाँ पर है जीरो, लेफ्ट साइड से स्टार्ट करते हैं और यहाँ भी क्या है जीरो, तो यहाँ तो सेम हो गया। फिर डेसिमल डेसिमल, यहाँ पर है हमारा टेंथ के प्लेस पर है वन और यहाँ टेंथ के प्लेस पर हमारा क्या है जीरो, तो हमें आगे देखने की जरूरत ही नहीं पड़ी, यहीं से हमने देख लिया ये है हमारा वन और ये है जीरो, तो हमारा कौन सा नंबर हो जाएगा बड़ा, यानी कि हमारा zero point one seven zero क्या हो जाएगा, ग्रेटर हो जाएगा।
आप समझ पा रहे हैं, कोई बच्चा ये कंफ्यूज नहीं होगा कि यहाँ पर पॉइंट वन सेवन है और यहाँ पर तो फाइव है और फाइव बड़ा होता है, है ना। तो ऐसा कुछ नहीं है। सबसे पहले आपको वंस के प्लेस का करना है और यहाँ पर उसके बाद डेसिमल का कंपैरिजन, फिर टेंथ के प्लेस का करना है, ठीक है। टेंथ का प्लेस हमेशा हमेशा क्या होता है, बड़ा होता है। अब यहाँ पर अगर नाइन भी लिखा होता हंड्रेड के प्लेस पर, तब भी ये क्या होता, छोटा ही होता। क्यों? क्योंकि टेंथ के प्लेस पर इसके पास क्या है, जीरो है। तो पहले हम टेंथ का प्लेस देखेंगे, ठीक है। तो टेंथ का प्लेस यहाँ पर वन है और यहाँ पर जीरो है, तो हमने पहले ही कंपेरिजन कर लिया कि ये नंबर बड़ा है, तो यहीं से हमने इसको क्या कर दिया, ग्रेटर कर दिया, ठीक है। स्टूडेंट्स, मैं आपसे आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। आप लोग से मैं जैसा कि हर वीडियो के लास्ट में क्वेश्चन पूछती हूँ, तो मैं आपसे यहीं पर एक क्वेश्चन पूछती हूँ। आपको मुझे कंपैरिजन करके बताना है कि कौन सा नंबर यहाँ पर ग्रेटर है, 5.123 एंड 5.321। आपको इसे कंपैरिजन करके मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। आप सभी लोग आंसर जरूर बताया कीजिए, क्योंकि आंसर बताने से ये आप देख पाते हैं कि आपको वीडियो से कितना सीखा आपने या फिर वीडियो आपके लिए कितनी फायदेमंद हुई, ठीक है। तो सभी लोग वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए अभी और कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कीजिए। Okay, thank you.